महिंद्र आपने एक्टी थ्री डबलों को फेसलिट के साथ में अपडेट करना वाला है और 2023 में आपको इंडिया के अंदर यह चीज देखने को मिलेगी अभी तक कोई भी नियूज नहीं है एक्टी थ्री डबलों के लेकिन 2023 के अंदर ही इसका लॉंच होने वाला है अगर आ ब्रांड की जितनी भी गाडिया नहीं आने वाली उन सब के बारे में डीटेल में वीडियो देखने को मिल जाएंगे लेकिन यह वीडियो आपके लिए हैं अगर आप पी उन में से हो कि आपको एक्टी डबलों के लिए आप प्लान कर रहे हो 2023 के अंदर और कंफ्यूज हो क अभी वाली लेनी है या फिर नहीं के लिए वीड करना है या फिर ब्रांड या फिर कोई कॉम्पिटिशन में से कोई और गाड़ी उठानी है आपको इस वीडियो को एंट तक जरूर देखना पांच ऐसे हम रीजन्स बताने वाले जिन रीजन्स के चलते आपको रुकना च इंफर्मेशन से रिलेटेड होंगे तो थोड़े छोटे मोटे आपको पोर्शन शॉर्ट के अंदर देखने को मिलेंगे तो वहाँ पे भी जाके आप मदलब कि इसी चैनल के वो सब्सक्राइब कर लो और शॉर्ट को देखा करो ताकि आपके जो डिली इंफर्मेटिव जो पर शुरूआत करने वाले हैं तो हमारा फर्स्ट पॉइंट जो है वो होने वाला है प्राइजिंग अब प्राइजिंग की बात की जाए तो इस गाड़ी के साथ में हमेशा से प्राइजिंग को लेकर लखड़े हुए है मरलब मैं बात कर रहा हूं इन्दे सेंस की जब यह गाड़ी launch हुई थी तब इसकी pricing almost 14 लाग थी और उस वक्त competition में कोई भी और गाड़ी इतनी highly cost नहीं थी और इस वज़े से लोग को भी ऐसा था कि इस segment के अंदर यार 15 लाग देखे कौन गाड़ी खरीता है तो वैसी mentality भी थी Indians की इस वज़े से गाड़ी को बहुत कम response मिला था और literally गाड़ी flop हुई थी हाला कि एक भी ऐसे मतलब character नहीं था गाड़ी के अंदर की वो flop होना deserve करती थी बहुत अच्छे खासे features आपको गाड़ी के साथ में मिला करते थे front parking sensors आपको उस वक्त compact SUV में मिला करते थे जो की हाल आज की तारीक में आपको क्रेटा के अंदर देखने को नहीं मिलते और वैसे ही लोगों ने कदर नहीं की और इस वज़े से गाड़ी को flop होना पड़ा मतलब कि ऐसा ही कुछ हुआ था लेकिन pricing की बात करते तो जो 3 00 facelift आन कुछ ऐसे हैं नहीं की एक्षिव 3 00 सिल्फ महन की है ऐसा लोगों को लगेगा तो इस वज़े से इस गाड़ी को और ज्यादा effective pricing डेखने को मिलेगी आपको इस गाड़ी के साथ में इस वज़े से जो facelift होगा वहापे भी आप थोड़े बहुत attract होंगे जरूर इस गाड़ इसके अंदर ही आपको डेखने को मिलेगी प्लस यह आपको ज्यादा features provide करने वाली है हो सकता है competitors ना प्रोइट करने हो वैसे features भी है provide कर दे क्यूंकि महिंद्रा को अच्छे से पता है market को कैसे handle करना है exactly Indians को क्या चाहिए वो भी उन लोगों को पता है हमने example देख लिया है 7 00 और Scorpio N के साथ में तो 3 00 के साथ में भी ऐसा ही कूछ होने वाले आपको features बहुत तगड़े इस गाड़ी के साथ में देखने को मिलने वाले हमें inside reports मिले हैं अगर आपको detail में features का list चाहिए comment करके ज़रू बताना subscribe कर देना ताकि वो वीडियो जब भी हम publish करें वो आपको पता चल जाए या फिर आपको देखने को मिल जाए लेकिन छोटे मोटे features की में बात कर लो तो आपको floating impotainment system और जो instrument cluster होगा वो connected देखने को मिलेगा जैसा 7W में हमने देखा है अलाकि उतनी size नहीं मिलेगी आपको लेकिन उससे थोड़ी सी छोटी size के अंदर ऐसे floating type of impotainment and instrument cluster combine देखने को मिलने वाले तो यह बहुत इंट्रेस्टिंग चीज होगी इस segment के अंदर तो फर्स्ट गार हो सकती है तो ऐसे features कई सारे आने वाले third point सी बात करें तो वह है design अब design के मामले में कई लोग बोल रहे थे कि पीचे से गाड़ी hatchback type लग रही है सब four meter SUV नहीं लग रही है तो वहाँ भी महिंद्रा ने महिंद्रा एक solution कर सकती है कि एक सब्सक्राइब में उन लोगों ने जो पीचे से थोड़ा सा ज्यादा कव दे रखा है वही सेम आपको design देखने को मिल सकते है three double facelift के साथ में cosmetic changes के अंदर ही आएगा यह कुछ ज्यादा ऐसे change करने की जरूर नहीं है लेकिन ऐसा महिंद्रा जरूर कर सकती है तो इस वजह से आपको वह जो design वाला पाट था पीछे से और साइट से देखने में और लग रहा था वह नहीं लगए और वैसे इस गाड़ी की design भी in one of those है कि आपको आपके उपर grow करने लगए कि जैसे जैसे आप इस गाड जिस नहीं आने वाले facelift के साथ में भी तो यह सारी चीजे थी अब move on करते हैं हमारे next point के उपर तो वह उने वाला है turbo DCT अब यह point exact उन लोग के लिए जो की auto enthusiast है या फिर automatic को consider करना चाहते लेकिन उनको power कम लग रहा है जो EMT existing EMT है उसके अंदर तो इसका solution अभी finally access readable of facelift क के साथ में आपको देखने को मिलने वाला है तो आपको 1.2 liter के turbo petrol के साथ में 7 speed का DCT gearbox मिलना वाला है और कितने chances से इसके आने के वो हमें नहीं पता है लेकिन inside reports के according बात करें तो यह आने वाला है और इससे ज्यादा high chance है कि आपको talk converter देखने को मिल जाए diesel automatic के साथ में तो जो auto enthusiast है लेकिन automatic खरिदना चाहते है उनके लिए बहुत अच्छी deal होने वाली है क्योंकि उन लोगों को यह गाड़ी हमेशा से पसंद होती है auto enthusiast को क्योंकि driving dynamics इसके बहुत अच्छे होते है तो इस वाज़े से आप बोल सकते हो कि जो facelift आएगी उसे साथ में अगर automatic के GMT की वज़े से वह अभी नहीं होगा तो फाइनली अब लोग इसको consider करेंगे और यह automatic talk converter और DCT बहुत अच्छे gearbox होते है specially turbo petrol के साथ में दो DCT बहुत effective रहता है तो इस वाज़े से यह एक अच्छी चीज़ होने वाली इस गाड़ी के साथ में तो facelift के साथ में अगर आप ऐसा कुछ चाहते हो आपकी गाड़ी के अंदर talk converter के अंदर DCT चाहिए और या फिर आप auto enthusiast हो थे तो फिर आपको रुखना चाहिए अक्छी 3OO facelift के लिए तो यह सारी चीज़े थी इस point के अंदर और अब last और final point की बात करने वाले तो वो हमारा होने वाला variant distribution अब इससे सिधा सिधा मतलब यह है कि जिन लोग का budget tight है या फिर जिन लोग को ऐसे variant चाहिए जो कि अभी आपको combination के साथ में नहीं मिल रहे particular needs के according अगर किसी को कोई variant चाहिए वो particular features चाहिए गाड़ी के अंदर तो वो अभी नहीं मिल रहे तो फिर wait कर लो facelift का उसके साथ में आपको 2 या 3 variants extra देखने को मिल सकते है तो वह आपको हो सकता है कि आपका मन पसंद जो भी features से या फिर needs के according जो भी pack है वो आपको देखने वेरियंट होगा लेकिन अगर आपको अभी नहीं मिल रहा है वो वेरियंट तो फिर रूखना ही बनता है या फिर आपको अगर एक्षी 3 00 facelift पसंद आती है या फिर अभी वाली 3 00 पसंद या फिर प्रोड़क्ट यह आपको पसंद दे तो फिर आपको रूखना चाहिए 3 00 फेसलिप के लिए तो आई होप यह इंफर्मेशन भी आपको पसंद आई होगी वीडियो पसंद आतो लाइक से सब्सक्राइब जरू कर देना ऐसे इंफर्मेटी शॉर्ट इस चैनल के उबर स्टार्ट होने वाले तो सब्सक्राइब करके जरूर रखो अगली वीडियो तक अगी वीडियो तक.